आज हम जिस बिजनेस की बात करने वाले हैं, this is one of a kind listed business in India, क्योंकि इस सेक्टर के अंदर और कोई कंपनी लिस्टेड नहीं है। एंड एक्चुअली ये वर्ल्ड में अपने सेक्टर के अंदर टॉप फाइव लार्जेस्ट कंपनीज के अंदर आता है। तो अगेन मार्केट डोमिनेंस भी है इस बिजनेस के अंदर। सेकेंडली, इस बिजनेस का जो आपको पास्ट रिटर्न रेशियोज दिखेगा, तो पास्ट रिटर्न रेशियोज में आपको सिर्फ five six percent return on capital employed दिखेगा। वेरास ऑपरेटिंग आरओसी इस बिजनेस का क्लोज टू सेवेंटी नाइन परसेंट के आसपास है, जो आप लेटेस्ट कॉन कॉल में भी जाके इस बिजनेस के देख सकते हैं। ना आपको वीडियो के अंदर भी बताएंगे कि ऐसा क्यों है। Just before we start the analysis, do smash the subscribe and the like button. And साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं as a full disclosure that we are invested in the business and this is not a stock recommendation for you to buy और सेल। आप इस वीडियो को यूज करके अपने खुद का आप जो इंडिपेंडेंट एनालिसिस है वो कर सकते हैं। See you inside. Hi investors, welcome to SOIC। तो आज के इस बिजनेस एनालिसिस में हम लोग एक ऐसी कंपनी की बात करेंगे जो कॉर्पोरेट लर्निंग प्रोवाइड करती है एंड साथ साथ एक इंडिया में एक लिस्टेड EDTECH है। एंड इसके साथ साथ इंडिया में एजुकेशन इंडस्ट्री के अंदर बहुत कम कंपनीज हैं जो प्रॉफिटेबल है एंड बहुत ही कम कंपनीज हैं जिन्होंने वेल्थ क्रिएशन करी है। But this is one of the companies जिसका वेल्थ क्रिएशन का ट्रैक रिकॉर्ड भी सॉलिड है। एंड यहाँ तक इस कंपनी के अंदर क्या हुआ था कि इन्होंने एक बिजनेस सेल करा था एंड उस बिजनेस को सेल करने के बाद ऑलमोस्ट, uh, sixty five to sixty seven percent का जो भी उनके पास कैश आया इन्होंने शेयर होल्डर्स को वापस कर दिया। तो ये इंडिया के अंदर देखना बहुत रेयर है कि अगर आप बिजनेस सेल करने के बाद जो, जो शेयर होल्डर्स है आप उ-, उनको पे आउट कर दें। तो before I start the analysis पहले हम दो चीजें देखते हैं। तो पहली इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि दो टाइप ऑफ कॉस्ट होते हैं कभी भी जब हम बिजनेस करते हैं। तो एक को हम कहते हैं वेरिएबल एक्सपेंस और एक को कहते हैं हम, एक को हम कहते हैं फिक्स्ड एक्सपेंसेस। तो पहले को कहते हैं वेरिएबल कॉस्ट और सेकंड को कहते हैं फिक्स कॉस्ट। तो वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट का क्या मतलब है कि फिक्स कॉस्ट जैसे आपका बात करते हैं, अगर आपकी शॉप है ना, आपका शॉप का रेंट है एंड आपका जो शॉप का रेंट है नेक्स्ट थ्री इयर्स के लिए सपोज करते हैं फिक्स्ड है, then this is a fixed cost. जो कॉस्ट आपकी सेल के साथ ना स्केल करे that is known as a fix cost in the short term. माने अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो जितने भी कॉस्ट आपके ऐसे हैं जो, अ, शॉर्ट टर्म में स्केल नहीं करते, those are known as fix cost. Whereas variable cost कौन से होते हैं, these are those cost जब सेल की आपकी इंक्रीज होती है तो साथ साथ ये जो कॉस्ट है ये भी इंक्रीज करेंगे। सपोज करते हैं आपकी सेल हंड्रेड रुपीज से वन ट्वेंटी रुपीज तक हुई, तो जब आपको एक्स्ट्रा एम्प्लॉइज रखने पड़ेंगे उसके लिए, then this ends up becoming a variable cost. जब हम पावर कॉस्ट की बात करते हैं, again power cost is an example of a variable cost कि आपकी फैक्ट्री के अंदर जब ज्यादा प्रोडक्शन हो रही है तो पावर का जो यूसेज है वो भी ज्यादा हो रहा है। तो सेकंड का एग्जाम्पल क्या है कि this cost varies. Now what is interesting कि क्या देखना है कि ऐसे बिजनेसेस जो एक बिजनेस के फिक्स कॉस्ट को वेरिएबल कॉस्ट बना दे। माने सपोज करते हैं कि एक बिजनेस है जिसको काफी ज्यादा स्केल करना है, बट स्केलिंग के चक्कर में उनका जो फिक्स कॉस्ट है वो बढ़ते जा रहा है। तो बिजनेसेस हमेशा ये प्रेफर करते हैं कि उनका जो फिक्स कॉस्ट है वो कम हो एंड जो फिक्स कॉस्ट है ज्यादा से ज्यादा वेरिएबल कॉस्ट के अंदर कन्वर्ट हो। तो जिस बिजनेस की बात कर रहे हैं वो इस टाइम पे यही कर रहे हैं कि माने जो कॉर्पोरेट्स है उनका जो फिक्स कॉस्ट है उसको, उसको जो वेरिएबल कॉस्ट के अंदर कन्वर्ट करने का काम कर रहे हैं एंड जितना आप यूज करते हैं उस हिसाब से आप स्केल अप और स्केल डाउन कर सकते हैं। So let's start the business analysis.
तो जब हम NIIT की बात करें तो NIIT में थ्री बिजनेसेस थे जो 2019 और 2020 और 2021 तक भी थे। तो first part of the business क्या था, जो कॉर्पोरेट लर्निंग का बिजनेस है, जिसका हमने थोड़ा आइडिया लिया। Second part of the business था जो SNS बिजनेस है। तो आपने NIIT के यहाँ पे इंडिया के अंदर जो फिजिकल स्टोर्स देखे थे तो that was actually a part of skills and sharing business. तो third part of the business है जो स्कूल का बिजनेस था। एंड स्कूल का बिजनेस NIIT ने आके 2019 और 2020 के आसपास आके इस बिजनेस को NIIT ने बंद कर दिया। तो क्यों बंद करा? क्योंकि पास्ट में ये जो बिजनेस है यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल का बहुत बिजनेस था एंड साथ साथ इस बिजनेस के अंदर वर्किंग कैपिटल की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट थी। क्योंकि वर्किंग कैपिटल की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट थी, इस चक्कर में ये बिजनेस कभी-कभी ईबिटा लेवल पे लॉस मेकिंग हो जाता था and this was a loss making business. इस वजह से 2010 से लेके 2020 तक अगर हम NIIT के फाइनेंशियल्स देखते हैं तो NIIT के फाइनेंशियल्स बहुत पुअरली स्क्रीन करते थे एंड NIIT की जो return on capital return on equity थी वो हमेशा इन्वेस्टर्स को पुअर दिखती थी। तो 2020 में इन्होंने आके जो स्कूल का बिजनेस है इसको बंद कर दिया एंड जब इन्होंने बंद करा तो शायद से यहाँ पे 27 करोड़ का ईबिटा पे लॉस था, ऑलमोस्ट 27 करोड़ का। सेकंड बिजनेस इनका SNS बिजनेस है, बट थर्ड बिजनेस इसका कॉर्पोरेट लर्निंग बिजनेस है। बट कॉर्पोरेट लर्निंग या CLG बिजनेस की बात करने से पहले हम एक बार फर्स्ट प्रिंसिपल्स के अंदर जाते हैं एंड एक बार हम ये समझते हैं कि एक लर्निंग एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन का रोल क्या है। तो सपोज करते हैं आपने कोई एमएनसी ज्वाइन करी, सपोज करते हैं आपने हिंदुस्तान Unilever ज्वाइन करी। अब हिंदुस्तान Unilever जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपको शुरू से आपके सारे जॉब के जो रोल है आपको नहीं पता होगा, तो आपकी वहां पे कॉर्पोरेट ट्रेनिंग होगी सबसे पहले। अब जब कोई भी एमएनसी कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कराती है तो कॉर्पोरेट ट्रेनिंग के लिए आपको एल एंड डी स्टाफ रखना पड़ेगा, that is learning and development staff. तो जब आप लर्निंग एंड डेवलपमेंट स्टाफ रखते हैं उस टाइम पे तो आपका प्रॉब्लम क्या होता है कि एक तो आपको स्टाफ पूरे साल के लिए रखना पड़ेगा, वेराज जो आपकी हायरिंग है कुछ, कुछ पर्टिकुलर जो, जो स्पेसिफिक मंथ्स है उसके अंदर होती है। सेकंड प्रॉब्लम क्या आ सकती है कि आप बिजनेस को बहुत रैपिडली स्केल कर रहे हैं, तो सेकंड प्रॉब्लम क्या आ सकती है कि this staff might not be enough, so this is the second problem. And third की प्रॉब्लम क्या हो सकती है कि आपका सारा का सारा फिक्स कॉस्ट के अंदर चले जाता है क्योंकि आपको स्टाफ की सैलरी भी देनी पड़ रही है। तो प्रोपोजिशन क्या है कॉर्पोरेट लर्निंग बिजनेस का कि जितना भी आपका ट्रेनिंग है this can be outsource to players like NIIT. And अगर आप NIIT जैसे प्लेयर्स को आउटसोर्स करेंगे तो अगेन ये आपके फिक्स कॉस्ट को वेरिएबल कॉस्ट में कन्वर्ट कर देगा। एंड सेकेंडली जब भी अगर आपको रैपिडली स्केल करना है तो आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी कि आपको बार बार कॉर्पोरेट ट्रेनिंग में इन्वेस्ट करना पड़ेगा और जो एल एंड डी है उसके अंदर इन्वेस्ट करना पड़ेगा। So again completely plug and play model when it comes to outsourcing of training. Corporate के लिए एंड NIIT के लिए क्यों ये एक विन विन प्रोपोजिशन है? तो फर्स्ट थिंग है कि हमने देखा कि जो कॉर्पोरेट्स हैं उनका जो हाई फिक्स कॉस्ट स्ट्रक्चर है उसको एक, एक तरीके के वेरिएबल कॉस्ट में कन्वर्ट कर देता है। NIIT के लिए क्या स्पेशल है इसमें कि NIIT के लिए एक, एक बहुत ही ज़्यादा स्टिकी क्लाइंट आ जाता है। माने NIIT का जो मैनेज ट्रेनिंग सर्विसेज में जो इनका कॉर्पोरेट ट्रेनिंग के अंदर सबसे बड़ा वर्टिकल है, अगर हम इनका इस वर्टिकल के अंदर देखते हैं तो ऑलमोस्ट 100% रिन्यूअल रेट है, तो माने क्लाइंट लूज ही नहीं करते।
एंड सेकंड क्या विन विन प्रोपोजिशन है कॉर्पोरेट के लिए क्या है कि यहाँ पे मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट थ्री इयर्स का है, मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्ट फाइव इयर्स का है, कुछ कुछ कॉन्ट्रैक्ट सेवन इयर्स के भी एनआईटी के। एंड एनआईटी के लिए क्या विन विन है कि अगर आप कॉर्पोरेट्स के लिए कंटेंट डेवलप कर रहे हैं या फिर उनके लिए आप, उनके लिए आप स्पेशली जो जो मैन पावर को डिप्लॉय कर रहे हैं तो आपको एटलीस्ट three year, five year and seven year की एक सर्टेनिटी तो रहती है। ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट ऑफ जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं these are meant for three years. तो three years is fairly basically जो एक, एक जो मीडियम टर्म के हिसाब से एक अच्छा लॉन्ग टर्म रहता है। तो यहाँ पे साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी कितना है, तो कभी भी किसी बिजनेस का एनालिसिस करते हैं तो हमें साइज ऑफ जो साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी है उसको जानना जरूरी है। तो जब हम कॉर्पोरेट्स का ग्लोबल स्पेंडिंग देते, देखते हैं कॉर्पोरेट ट्रेनिंग के ऊपर तो almost three seventy billion dollars per annum का है। एंड कंपनीज का जब हम कंपनीज का जब हम जो स्पेंड देखते हैं वन परसेंट जो एक्सपेंडिचर है अपने एम्प्लॉइज की ट्रेनिंग के ऊपर करती है एंड इसमें से सेवेंटी परसेंट जो है that is towards proprietary training. And जितना भी ये एक्सपेंडिचर है this is majorly towards the salary of the L and D staff, माने जो लर्निंग एंड डेवलपमेंट स्टाफ है उनकी सैलरी के ऊपर। एंड और क्या यहाँ पे साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी है कि why this industry can grow, कि यहाँ पे out of the Fortune one thousand companies, माने वर्ल्ड की जो वन थाउजेंड लाइक वर्ल्ड की लार्जेस्ट वन थाउजेंड कंपनीज हैं उसमें से सिर्फ less than two fifties are currently outsourcing. उसमें से भी less than five percent of overall L and D spends की बात बात करते हैं तो are currently outsource and this represents a large size of opportunity for the company. And ये, ये जो स्पेंड है नियर टर्म में आउटसोर्सिंग पिकअप कर सकती है। तो ट्वेंटी इलेवन में सिक्स कस्टमर्स थे, ट्वेंटी थर्टीन में फोर्टीन कस्टमर्स के आसपास थे, ट्वेंटी फोर्टीन के अंदर ट्वेंटी वन कस्टमर्स हुए, whereas fast forward today fifty eight customers के आसपास हैं। तो सिक्स कस्टमर्स से NIT has almost grown to fifty eight customers. And यहाँ पे इनके पास क्या-क्या डिफरेंट के कैपेबिलिटीज हैं, तो फर्स्ट की इनके पास जो कैपेबिलिटी है कि बेसिकली जो आपका कंटेंट एंड करिकुलम का डिजाइन है वो सारा एनआईटी करती है। तो रिसेंटली एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ था with basically real estate agency in Ontario. तो वहां पे इस कॉन्ट्रैक्ट में तो पहले इन्होंने वन ईयर के लिए ऑलमोस्ट वहां पे कंटेंट डेवलपमेंट करा before the contract started, and five years के आसपास का कॉन्ट्रैक्ट है। तो कंटेंट एंड करिकुलम आप पूरा डिजाइन करते हो which is thirty percent of their basically revenues in CLG business and seventy percent revenue आपका ट्रेनिंग से आता है। अब ट्रेनिंग के अंदर क्या क्या करते हैं ये, तो ट्रेनिंग में भी जो इनकी डिफरेंट कैपेबिलिटीज है, so first thing that comes is कि जो लर्निंग एडमिनिस्ट्रेशन है उसके अंदर हेल्प करते हैं, लर्निंग की जो डिलीवरी है उसके अंदर भी हेल्प करते हैं, लर्निंग टेक्नोलॉजी मतलब जैसे अगर आपका कोई, जब आपका कोई एल एम एस सॉफ्टवेयर है या तो आजकल training is also being gamified, तो उसके अंदर भी हेल्प कर रहे हैं। तो जैसे इनकी वेबसाइट के ऊपर एक केस स्टडी थी कि एक बैंक के अंदर इन्होंने कॉर्पोरेट लर्निंग जो सर्विसेज है वो प्रोवाइड करी एंड बैंक के अंदर जो एम्प्लॉयज आए थे उनके लिए उन्होंने कैसे गेमिफाई करा। बेसिकली एम्प्लॉयज आके वहाँ पे ट्रेनिंग कर रहे हैं एंड फर्स्ट गेम क्या करी उनके साथ कि bank is actually failing right now, bank के एम्प्लॉयज यहाँ पे छोड़ रहे हैं, अट्रिशन हो रही है एंड बैंक के प्रॉफिट्स गिर रहे हैं। तो ऐसे एनवायरनमेंट में आप क्या करेंगे? Now this is an example of how you can gamify training. So this is also multi year trend कि हर जगह में जाके जो एक प्रोसेस चल रहा है gamification का, ईच एंड एवरी फील्ड के अंदर इस टाइम पे एंटर कर रहे हैं। So this is what NIT does Basically when it comes to the CLG business. Just before we go forward, तो आपकी सबसे बड़ी दिक्कत क्या क्या आएगी इन्वेस्टिंग के अंदर कि आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी कि आप वैल्यूएशन कैसे करें, कि आपको ये नहीं पता है कि एक स्टॉक का इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है एंड क्या आप एक स्टॉक के लिए ओवर पे कर रहे हैं यहाँ पे, या क्या एक स्टॉक के लिए आप अंडर पे कर रहे हैं इस टाइम पे, एंड क्या आपको वैल्यूएशन के बेसिस पे स्टॉक को सेल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। So on twenty second of May we are doing a webinar on valuations and इसमें हम वेब आपको वेबिनार के अंदर वैल्यूएशंस के मल्टीपल पर्सपेक्टिव सिखाएंगे विद मल्टीपल केस स्टडीज, क्योंकि 40 प्लस केस स्टडीज के साथ अगर आप डिफरेंट अप्रोचेस ऑफ वैल्यूएशन सीखेंगे then I think you will truly be able to value a business. कि आपको एक बिजनेस को वैल्यू करना तो सीखना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स हम आपको क्या सिखाएंगे कि आप एक डिस्काउंटेड कैश फ्लोज बारे में सीख सकते हैं कि एक जो डीसीएफ एनालिसिस है वो कैसे कर सकते हैं, उनके पीछे का रीजन क्या है। फिर हम आपको ये भी सिखाएंगे रिवर्स डीसीएफ क्या होता है। Then we'll talk about the bull, bear and base scenarios. Then we'll look at live example of companies कि इन डिफरेंट कंपनीज का वैल्यूएशन कैसे कर सकते हैं एंड कौन सी ऐसी कंपनीज हैं जो आज अंडर वैल्यूड लगती हैं, इनके अंदर क्या क्या हो सकता है according to the valuation framework that we'll be teaching you. Second key thing is that all these webinars and all the webinars done in the past, जैसे पास्ट में हमने लो फ्लोट स्टॉक्स पे एक वेबिनार करा था, तो आज कई लोगों को यही नहीं पता कि जो डी मार्ट का स्टॉक है इतना ऊपर क्यों जा रहा है, लोगों को यही नहीं पता कि उसके अंदर एक लो फ्लोट का भी एक, एक पर्पस है। तो that is also part of the SOIC membership. Then we also did a webinar on financial shenanigans, उसमें हमने एक कंपनी का डिस्कशन करा था एंड उस कंपनी का आई थिंक जो रिसेंटली जो उस कंपनी के अकाउंटिंग लूपहोल्स से सारे बाहर आ गए and from there also stock is down by almost fifty percent. तो आप कैसे अपनी वेल्थ इरोजन को बचा सकते थे, this was discussed in this webinar. And apart from this we have also covered more than ten sectors and all these webinars are part of the SOIC membership. And third key thing is that we have recently launched the SOIC community, जहाँ पे आप जो बाकी SOIC tribe members हैं उनके साथ इंटरैक्ट कर सकते हैं स्टॉक जनरेशन आइडियाज के ऊपर, स्कटल बट फोरम के ऊपर। स्कटल बट फोरम पे डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेशंस के लोग हैं, तो आप अपने भी एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, जो बाकी SOIC tribe members हैं वो भी अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। So all these things are part of the SOIC membership and the link to registration is given in the description below. जब हम NIIT के अंदर उनके कस्टमर्स देखते हैं तो कस्टमर्स में हमें पता लगता है कि they have customers like Shell. Shell माने ऑयल एंड गैस के अंदर one of the largest companies in the world है। इसके बाद जो यहाँ पे कस्टमर है NIT के पास that is SAP भी है, Bank of America भी इनका एक कस्टमर है। And they they have also customers like MetLife जो इंश्योरेंस के अंदर है। लाइफ साइंसेज में इनके पास रिसेंटली इन्होंने 2018 में एक एक्विजिशन करी थी by the name of Eagle Solutions, तो वहां से इनके पास लाइफ साइंसेज के ऑलमोस्ट 11 टू 12 कस्टमर्स आए हैं। इसके अलावा इनके पास यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो वो Pitney Bowes करके जो वर्ल्ड की लार्जेस्ट ऑटोमेशन कंपनी में से एक है, वो इनका कस्टमर है। Rio Tinto which is one of the largest mine like mining companies in the world, I think largest company है माइनिंग के अंदर, that is their customer. तो यहाँ पे फाइव ईयर का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन भी हुआ है Rio Tinto साथ। एंड फाइनली जो Unilever है उसके साथ भी इनका थ्री ईयर का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन हुआ है and this is also their customer when it comes to the training business. तो ट्रेनिंग बिजनेस के अंदर आप देख सकते हैं कि इनके कस्टमर्स आर ऑल लाइक जो टीयर वन कस्टमर्स हैं। एंड ट्रेनिंग बिजनेस के अंदर what is their right to win, तो सिंपल थिंग है कि ट्रेनिंग बिजनेस के अंदर there are they are competing with players like Accenture.
एंड और भी जो आईटी कंपनीज है उनके साथ कम्पीट कर रहे हैं। बट और भी आईटी कंपनीज के लिए training business is just a part of the business. माने अगर हम इस कंपनी की बात करते हैं एनआईटी की, तो एनआईटी का एक फोकस ही ऐसे वर्टिकल पे है जो और सारी कंपनीज के लिए एक वर्टिकल और है, but whereas this is a focus player. तो जब हम White Spaces की बात करते हैं तो Rajratan global wire type companies, Alkyl Amines, Balaji Amines type companies एक नीश के अंदर ऑपरेट करती हैं। तो सिमिलरली एनआईटी इस नीश के अंदर ऑपरेट करती है एंड अपने डोमेन में एक स्टैंड अलोन ट्रेनिंग प्रोवाइडर में NIIT is the world's largest stand alone training provider when it comes to EBITDA margins and when it comes to EBITDA as well. तो इस वजह से यहाँ पे एक नीश का बहुत बड़ा एक, एक रोल प्ले करता है कि एक वाइड स्पेस है जो बाकी कंपनीज के लिए is just one more thing, but for NIT it's the only thing. और भी अगर हम यहाँ पे एक चीज देखते हैं कि एनआईटी का ऑपरेशनल आरओसी, माने एनआईटी के पास अभी बैलेंस शीट पे 1200 करोड़ का कैश है। अगर आप इस 1200 करोड़ के कैश को अलग करके इस बिजनेस का return on capital employed check करेंगे तो उनका operational ROC, return on capital employed, इस टाइम पे 79% के आसपास है। तो माने almost as good as a IT service business. And IT service business और जब आप एनआईटी को कंपेयर करते हैं तो क्या डिफरेंसेस हैं? एक तो बस यही डिफरेंस है कि एनआईटी के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं these are longer term in nature. And एक और क्या डिफरेंस है कि एनआईटी को शायद से कंटेंट के ऊपर पहले स्पेंड करना पड़ता है, वेयर एज आईटी सर्विसेज के अंदर ऐसा कोई स्पेंड नहीं है कि आपको जै, आपको जैसे ही बिजनेस मिला वैसे ही आप बिजनेस करना स्टार्ट कर देते हैं। So these are some of the key differences. तो CLG business के अंदर तीन क्या चीजें की ट्रैक करनी है। तो पहली क्या चीज आपको ट्रैक करनी है कि यहाँ पे रेवेन्यू विजिबिलिटी कितना है। तो रेवेन्यू विजिबिलिटी का क्या मतलब है कि आज तक जितने भी कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए हैं उनका कितना रेवेन्यू है एंड साथ साथ जो अपकमिंग कॉन्ट्रैक्ट्स का रेवेन्यूज आ रहा है वो कितने हो सकते हैं। सपोज करते हैं अगर आज आपकी कंपनी है एंड आपकी कंपनी के पास थ्री इयर्स का क्यूमुलेटिव हंड्रेड करोड़ रुपीस का विजिबिलिटी है, माने 33.3 करोड़ एक साल का, ऐसे ही आपके पास टेन क्लाइंट्स और हैं, तो इनका जो क्यूमुलेटिव रेवेन्यू का विजिबिलिटी है उसको हम कहते हैं रेवेन्यू विजिबिलिटी। वो आपको फ्यूचर की ग्रोथ के बारे में बता सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम रेवेन्यू विजिबिलिटी देखते हैं तो एनआईटी का जो, जो रेवेन्यू विजिबिलिटी है वो 179 मिलियन डॉलर्स था 2015 में, जो आज बढ़ के 326 मिलियन डॉलर्स के आसपास हो गए। तो जो रेवेन्यू विजिबिलिटी है that is increasing. Second key thing हमें यहाँ पे क्या देखनी है कि यहाँ पे इनके जो रेवेन्यूज हैं वो टोटल में कितना बढ़े हैं। तो रेवेन्यूज इनके 85 करोड़ से 2011 में आज ट्रेलिंग 12 मंथ के बेसिस पे ऑलमोस्ट 1066 करोड़ के आसपास हो गए। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि एमटीएस या जो इनके जो, जो नंबर ऑफ कस्टमर्स हैं, जैसे हमने पहले भी देखा था कि नंबर ऑफ कस्टमर्स इनके इंक्रीज हो रहे हैं मैनेज ट्रेनिंग सर्विसेज में। Third key thing to look out for is the EBITDA margins. तो ईबिटा मार्जिन्स एनआईटी के 11% थे 2017 में, बट 2018 के अंदर इन्होंने एक कंपनी अक्वायर करी by the name of, by the name of Eagle. And Eagle जो कंपनी थी वो जो लाइफ साइंसेज डिस्कवरी है इसके अंदर उनके कस्टमर्स थे। तो उनके पास जब एक्विजिशन के टाइम पे टू ही कस्टमर्स थे, बट इन्होंने जो लाइफ साइंसेज का बिजनेस है उसको 14 के आसपास स्केल कर दिया।
लाइफ साइंसेस का क्या क्या बिजनेस है? बेसिकली फार्मास्यूटिकल्स का है। एंड फार्मास्यूटिकल्स के अंदर ट्रेनिंग की तो काफ़ी ज़रूरत है, क्योंकि बार बार आपके प्रोटोकॉल्स या बार बार आपके नॉर्म्स चेंज हो जाते हैं, बार बार आपकी रेगुलेशन चेंज हो जाती है, तो फार्मा कंपनीज के लिए इन हाउस ट्रेनिंग करने का तो सेंस ही नहीं बनता ज़्यादा। तो इस वजह से फार्मास्यूटिकल्स में यहाँ पे आज इनका almost 14 to 15 percent of business हो गए, जो एक टाइम पे लेस देन वन परसेंट था। तो लास्ट टू थ्री ईयर्स में यहाँ से काफ़ी ग्रोथ आई है। सेकेंड चीज़ क्या हुई है, क्योंकि कोविड के चक्कर में ट्रैवल भी आपका बंद था, तो जो जो अदर एक्सपेंसेस थे वहाँ पे भी थोड़ा फॉल आया, तो इस वजह से जो मार्जिन है थोड़े से यहाँ पे एक्सपैंड हुए हैं। बट थर्ड की थिंग is कि ऑपरेटिंग लेवरेज बहुत आई है। ऑपरेटिंग लेवरेज की वजह से इनका जो ईबिटा मार्जिन है थर्टीन फोर्टीन परसेंट से ट्वेंटी फाइव परसेंट चला गया। I think Q two of F Y twenty two में ये EBITDA EBITDA margin twenty nine to thirty percent के आसपास था। एंड जो इनके पास इस टाइम पे विजिबिलिटी है, दे आर एक्चुअली एक्सपेक्टिंग कि इनका ग्रोथ रेट यहाँ पे ट्वेंटी फाइव टू थर्टी परसेंट के आसपास होएगा। एंड इसके अलावा इनके जो मार्जिन है वो अर्ली ट्वेंटीज या ट्वेंटी के आसपास होंगे। सो अगेन ग्रोथ विजिबिलिटी भी इस बिजनेस में इस टाइम पे काफी स्ट्रॉन्ग है, जैसे हमने पास स्केल अप से देखा। So this was the CLG business. अब CLG business के अलावा इनका जो सेकंड बिजनेस है that is the SNS business, that is skills and sharing business. तो स्किल्स एंड शेयरिंग बिजनेस का इस टाइम पे ten percent of the revenue है। एंड जो uh, मेरे साथ एक मेरा दोस्त काम करता है SOIC में, तो एक्चुअली उसका खुद का खुद का डोमेन है एजुकेशन का, तो मैंने एनआईटी की बात करी, तो एक्चुअली उसको एनआईटी का जो कॉर्पोरेट लर्निंग बिजनेस है उसके बारे में तो पता ही नहीं था। तो उसने स्किल्स एंड शेयरिंग बिजनेस में बताया कि इनके जो फिजिकल सेंटर्स है वो सारे बंद हो गए, and that is in line with the management commentary कि फिजिकल से प्योरली इस टाइम पे प्योरली डिजिटल चले गए। तो जितने भी ये कोर्सेज हैं स्किल्स इंप्रूवमेंट के लिए इस टाइम पे प्योरली इनकी वेबसाइट पे ऑफर हो रहे हैं। जैसा हम यहाँ देख सकते हैं कि जो डिफरेंट डिफरेंट डिप्लोमाज हैं यहाँ पे इस टाइम पे ऑफर हो रही है। एंड रिसेंटली इन्होंने Salesforce के साथ एक टाई अप करा है, एंड Salesforce के साथ जो टाई अप करा है उसके अंदर Salesforce का जो पीजी डिप्लोमा है इस टाइम पे ये ऑफर कर रहे हैं। तो यहाँ पे इनके टू की प्रोडक्ट्स हैं इस बिजनेस के अंदर। First is is by the name of Stack Route and second is by the name of TPaaS. तो ये दो ये दोनों बिजनेस इनका जो SNS बिजनेस है इसमें ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट है। जब हम Stack Route की बात करते हैं तो Stack Route क्या करता है कि एक जो डेवलपर है उसको सिंगल स्टैक डेवलपर से फुल स्टैक डेवलपर बनाता है। तो माने एक डेवलपर जो सिर्फ बैक एंड पे फोकस है या एंड्रॉइड पे फोकस्ड है तो उसको और भी डिफरेंट कैपेबिलिटीज देता है। माने उसको फ्रंट एंड पे भी लेके आ सकता है, एंड्रॉइड से जो बाकी आईओएस का ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है वो सारी स्किल्स भी इंपार्ट कर सकते हैं। एंड इनका ये जो मेनली बिजनेस है SNS का, this is a B to B business. तो माने बिजनेस टू बिजनेस के अंदर ज्यादा है, बी टू सी पे भी इसका काफी पार्ट है, but more और less this is the business. And इस बिजनेस में इनके फोर की कंपेटिटर्स हैं। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि कंपेटिटिव सिनेरियो इतना ज्यादा है and competitors are willing to burn cash, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्या है कि राइट टू विन का पाथ क्लियर नहीं है। There are competitors like Udemy, Simplilearn, College Vidya, and there is also one competitor by the name of Upgrad जो इस टाइम पे काफी फंड रेजिंग कर रहे हैं। तो ईबिटा ब्रेक इवन बिजनेस है बेयरली, एंड कंपेटिटिव सिनेरियो काफी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि अपग्रेड की वेबसाइट पे भी मैं देख रहा था कि वो लोग भी जो इस टाइम पे बी टू बी सर्विसेज है वो ऑफर कर रहे हैं। सो अगेन कॉम्पिटिशन के सिनेरियो या लैंडस्केप पे राइट टू विन क्लियर नहीं होता। एंड सेकेंडली इनका यहाँ पे जो मेजर क्लाइंटेल है that that is first in the banking space, and second इनकी जो मेजर क्लाइंटेल है that is in the IT space. तो IT companies इस टाइम पे काफी बारी ट्रेनिंग इन इन हाउस ही कर रही है, माने जितनी भी मतलब अपनी एम्प्लॉयज की अपस्किलिंग है इस टाइम पे इन हाउसिंग इन हाउस ही हो रही है वहाँ पे। So again this can be risk to this business, but management की गाइडेंस है कि इस बिजनेस को फाइव एक्स ग्रो करेंगे, बट क्या वो ग्रोथ ब्रिज है इस टाइम पे मेरे को नहीं पता, मेरी अंडरस्टैंडिंग में नहीं है। इस वजह से आई थिंक जो इन्वेस्टर्स का कंसर्न था कि इस बिजनेस का पैसा चाहे उस बिजनेस के अंदर ना यूज हो जाए, तो इस बिजनेस के अंदर इस टाइम पे डीमर्जर हो रहा है and there are two separate entities which are being created. First entity which is being created is by the name of NIT जो है ही, एंड NIT एंटिटी के अंदर SNS business होएगा जो आपका स्किल्स एंड शेयरिंग बिजनेस है इंडिया वाला, एंड इस बिजनेस का ऑलमोस्ट जो टेन परसेंट ऑफ सेल्स है यहाँ पे। मेरा जो सेकंड बिजनेस है जो CLG business है, that will be, uh, that will go under a category by the name of NLSL business. Uh, तो जो NLSL company बनेगी इसके अंदर इनका जो CLG business है सारा का सारा इस टाइम पे ये आएगा। And CLG business will be a standalone entity within next 12 to 18 months, and this is what makes NIT a, uh, NIT a special situation. And यहाँ पे क्या है कि 1200 करोड़ का कैश है इस टाइम पे बिजनेस में, एंड 1200 करोड़ के कैश में से 700 करोड़ का कैश SNS business को जाएगा एंड 500 करोड़ का कैश CLG business को जाएगा। एंड CLG business के अंदर क्या थीसिस पॉइंटर्स हो सकते हैं, because that, that is the part of the business which investors are much more interested in. तो first part of the thesis क्या है कि CLG business के अंदर एक तो रेवेन्यू ग्रोथ काफी तेजी से आ रही है। जैसे आपने देखा था टेन इयर्स पहले कुछ सेवेंटी एटी करोड़ का रेवेन्यू था, आज ऑलमोस्ट 1100 करोड़ का है। सो अगेन जो रेवेन्यू ग्रोथ है डैट कैन एक्सेलरेट कि, कि इनका जो रेवेन्यू विजिबिलिटी भी है इस टाइम पे 326 मिलियन डॉलर्स के आसपास का हो गया। तो आपको फर्स्ट पार्ट ये ट्रैक करना है। एंड इनकी जो रेवेन्यू ग्रोथ गाइडेंस भी ऑलमोस्ट 25 टू 30 परसेंट की है। इस ईयर तो 30 परसेंट का जो इनका रेवेन्यू ग्रोथ गाइडेंस है, नेक्स्ट ईयर हमें देखनी पड़ेगी कि, कि अगले क्वार्टर की कॉन कॉल में कितनी रेवेन्यू की ग्रोथ गाइडेंस देते हैं। सेकंड की इंटरेस्टिंग या थर्ड की इंटरेस्टिंग थीसिस पॉइंटर क्या हो सकता है कि ईबिटा मार्जिन इन्होंने कॉन कॉल्स में तो बोला है कि 20-21% हो जाएंगे, बट 2017 2018 की कॉन कॉल में ये लोग बोल रहे थे कि ईबिटा मार्जिन 13-14% से ऊपर नहीं होंगे, एंड इस टाइम पे 25% है एंड एक टाइम पे 29% भी थे। एंड ये जो 29% से घट के 25% हुए हैं, that is because कि एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए इस टाइम पे बहुत इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो जैसे ही वो, जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट का इन्वेस्टमेंट फेज ओवर होएगा, क्योंकि इन्होंने क्लाइंट्स को ऑनबोर्ड करे, सो अगेन वहां पे ईबिटा मार्जिन वापस उस लेवल तक जा सकते हैं, तो क्योंकि शायद से रीसेंट कॉन्ट्रैक्ट हायर मार्जिन आए हैं एंड शायद से इनका जो नॉर्थ अमेरिका एंड जो वहां का बिजनेस है यूरोप का काफी बढ़ गया है। तो अगर मार्जिन सस्टेन करके 25 टू 26% के आसपास, then this again is one of a kind business listed in the Indian space with very high margins, क्योंकि कॉर्पोरेट लर्निंग का कोई एज सच प्ले लिस्टेड नहीं है इंडिया के अंदर अलग से। So these are the thesis pointers. एक थीसिस और पॉइंटर और क्या है कि इसके अंदर कोई मर्जर एंड एक्विजिशन हो जाए। नाउ सपोज जैसे एनआईटी ने एनआईटी टेक्नोलॉजीज को सेल करा था बेयरिंग प्राइवेट इक्विटी को, तो वो कोफोर्ज बन गया था।
सिमिलरली अगर CLG बिजनेस में अगर कोई प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्ट करती है तो एक यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेवेन्यू ग्रोथ आ सकती है। कैसे हो सकता है कि अगर प्राइवेट इक्विटी के पास खुद ही के जो क्लाइंट्स होते हैं या जो खुद ही के उनका पोर्टफोलियो होता है कस्टमर्स का, अगर उनके अंदर ही एनआईटी की CLG बिजनेसेस की सर्विसेज यूज होने लगी, so again that could be a thesis pointer. But now ये पता नहीं होएगा नहीं होएगा, बिकॉज आई थिंक पहले एनआईटी टेक्नोलॉजी के साथ हुआ था, तो यहाँ पे भी अगर कोई इन्वेस्टमेंट हुई तो growth can accelerate. So these are the thesis pointers. Anti thesis pointer क्या है? सबसे बड़ा एंटी थीसिस पॉइंटर क्या है कि यहाँ पे major revenue North America and Europe से आता है, एंड CLG बिजनेस के अंदर uh, जो नॉर्थ अमेरिका के अंदर अगर रिसेशन आता है या फिर अगर क्लाइंट्स अपनी स्पेंडिंग के ऊपर कट बैक करते हैं तो एल एन जी या learning and development is a discretionary expense, माने आपके चॉइस का एक्सपेंस है। तो 2008 एंड 9 के अंदर जब ग्रेट फाइनेंशियल क्राइसिस आया था तो इस बिजनेस में या फिर इस इंडस्ट्री में, CLG इंडस्ट्री में 10% की रेवेन्यू डी ग्रोथ आई थी फॉर 2 इयर्स, एंड 2010 में भी सिर्फ 3% की ग्रोथ थी। उसके बाद इंडस्ट्री का जो ग्रोथ रेट है वो रिकवर कर गया। आई थिंक उसके बाद इंडस्ट्री का जो ग्रोथ रेट था वो ऑलमोस्ट 10 टू 15% के आसपास का है। So this is the biggest anti thesis pointer which we can see in the business today कि ये एक एंटी थीसिस पॉइंटर है। एंड सेकंड की एंटी थीसिस पॉइंटर बिजनेस के अंदर क्या है कि अगर इनके मार्जिन्स, अगर ट्रैवल एंड टूरिज्म सब कुछ जैसे अब ओपन हो रहा है, अगर इनके मार्जिन्स यहाँ से करेक्ट करते हैं तो ईबिटा मार्जिन्स को बहुत क्लोजली ट्रैक करना है कि बिलो 20% ना जाए। अगर बिलो 20% जाते हैं तो again this could be a case of busted thesis. तो आपको ईबिटा मार्जिन्स को बहुत क्लोजली ट्रैक करना है। So these are the two key anti thesis pointers in the business. इस बिजनेस का जो वैल्यूएशन एनालिसिस है कि आज SOTP बेसिस पे या फिर अगर हम इन बिजनेसेस को अलग-अलग देखें तो क्या वैल्यूएशन होना चाहिए, that has been uploaded for the SOIC tribe members on, on, on the dashboard. And साथ साथ as a full disclosure we are invested in the business, so this is not a buy or sell recommendation. हमारा जो जो बाइंग प्राइस है वो भी almost close to four, four, four thirty, four forty rupees के आसपास है। तो आज इस बिजनेस का जो वैल्यूएशन है वो क्या लगता है हमें, तो हमें एक बार उसको भी देखना पड़ेगा कि पर एक मैं आपको हिंट जरूर दे दूंगा वैल्यूएशन के लिए कि आपको मार्केट कैप आज कंपनी का 7400 टू 7500 करोड़ का है, उसमें से आपको 1200 करोड़ का कैश माइनस करके देखना पड़ेगा कि कोर बिजनेस के जो मार्केट कैप है उस पर कोर अर्निंग्स कितनी है, उस पर इन्वेस्टर्स कितना वैल्यूएशन दे रहे हैं इस टाइम पे। So this was the analysis of NIIT. अब मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आपको एनालिसिस कैसा लगा। And secondly do let me know in the comment section below कि आप नेक्स्ट बिजनेस एनालिसिस किस पे देखना चाहेंगे। First option is Tube Investment, जैसे लास्ट टाइम पूछा था, and second option is Cholamandalam Investment and Finance. Thank you so much for joining us. Hope to see you in the next business analysis of SOIC. जय हिंद।